दोस्तों, अगर आपने आपका Tata Play का सेटअप बॉक्स किसी कारणों की वजह से रीसेट किया है और उसके बाद आप डिफ़ॉल्ट सेटिंग में नहीं बच जा पा रहे Tata Play के सेटअप बॉक्स में, या फिर आप किसी एक सेटिंग में अटक गए होंगे, या फिर आपको लगता है कि आपको किस प्रकार से First Time Installation करवाना है आपके Tata Play के सेटअप बॉक्स में, या फिर आपको पूरी तरह से आपका Tata Play का सेटअप बॉक्स रीसेट करना है, फैक्ट्री रीसेट करना है, तो मैं आपको इसी को लेकर बताने वाला हूँ। डायरेक्टली टीवी स्क्रीन पर जाके पूरी स्टेप बाय स्टेप आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहिए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। दोस्तों, अगर आपके Tata Play के सेटअप बॉक्स में आपको कोई भी सेटिंग को लेकर प्रॉब्लम नजर आ रही है और आपको लगता है कि आपका Tata Play का सेटअप बॉक्स में आपको फैक्ट्री रीसेट करवाना है, तो यहाँ पर मैं पूरी प्रोसीजर आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको Tata Play के रिमोट से सेटिंग बटन को प्रेस करना है। उसके बाद आपको सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन नजर आएगा, उसमें पांचवें ऑप्शन में आपको जाना है जिस पर आपको देखने को मिलेगा आ, मास्टर रीसेट। यहाँ पर आपको जो है सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा, this option will restore your setup box default settings, please reset your preferred settings after the setup box restart. तो सिंपली यहाँ पर आपको येस गो हेड कर देना है और जैसे आप इस पर ओके करेंगे आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा, please wait the setup box will restart. तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा समय लग सकता है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा पेशेंट रखना है। उसके बाद आपको First Time Installation स्क्रीन पर भेजा जाएगा, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा please choose your screen language. आप किसी भी लैंग्वेज को यहाँ पर चुन चुन सकते हैं। यहाँ पर मैं फ़िलहाल इंग्लिश लैंग्वेज को सिलेक्ट कर रहा हूँ। जैसे आप यहाँ पर ओके करेंगे आपको एक और सेटिंग देखने को मिलेगी, सिलेक्ट रिजोल्यूशन। यहाँ पर आपको five seven six I, five seven six P, seven twenty P और वन ज़ीरो एट ज़ीरो आई। तो यहाँ पर हाई क्वालिटी के लिए आप वन ज़ीरो एट ज़ीरो आई पर ओके कर देंगे। उसके बाद आपको एक मैसेज जो है अगली सेटिंग देखने को मिलेगी, सेटअप चेकलिस्ट, यहाँ पर आपको ओके कर देना है। इसके आगे की सेटिंग थोड़ी सी जो है कॉम्प्लिकेट है। अगर आपके पास एल एन बी है, आप सुपर एल एन बी या फिर सैट सी आर का इस्तेमाल नहीं कर रहे, तो यहाँ पर आपको सिंपली एल एन बी पर सिलेक्ट करना है और यहाँ पर लो बैंड येलो फ्रीक्वेंसी पर आपको zero nine point seven five zero gigahertz और हाई बैंड येलो फ्रीक्वेंसी आपको one zero point six double zero gigahertz पर सेट कर देना है। तो उसके बाद जैसे आप ओके करेंगे आपको एक ऑप्शन नज़र आ गया, पर थोड़ा सा टाइम लगेगा। उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एंट्री पॉइंट टीपी के लिए यहाँ पर एंट्री पॉइंट आएगा। यहाँ पर बहुत से आपको ऑप्शन नज़र आएंगे। यहाँ पर आपको simply G sat thirty T P twenty home इस पर आपको सिलेक्ट कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ओके करेंगे आपको एक और सेटिंग में भेज दिया जाएगा, सिग्नल लॉक। इस सेटिंग में आप आ जाएंगे और वहाँ पर आपको सिग्नल आपके कितने आ रहे हैं आप वहाँ पर देख पाएंगे। और उसके बाद आपको ओके कर देना है और वहाँ पर आपको बताएगा वेट करके थोड़ा सा आपको वहाँ पर बताया जाएगा और उसके बाद आपका सेटअप बॉक्स पूरी तरह से रिस्टार्ट हो जाएगा, रीसेट हो जाएगा और आपको होम पेज पर भेज दिया जाएगा। तो यहाँ पर मैंने पूरे स्टेप बाय स्टेप आपको प्रोसीजर बताई है किस प्रकार से आप फर्स्ट टाइम इंस्टॉलेशन कर सकते हैं, किस प्रकार से आप जो है आपका Tata Play का सेटअप बॉक्स फैक्ट्री सेट कर सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आती है, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।